पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट 31 अक्टूबर को नामांकन दाखिल करेंगे। टोंक विधानसभा सीट से सचिन पायलट दूसरी बार नामांकन दाखिल करेंगे। सियासी पंडितों से सलाह लेने के बाद शुभ मुहूर्त में नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन रैली को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। इस दौरान कांग्रेस के कई दिग्गज नेता शामिल होंगे। पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट 31 अक्टूबर को नामांकन दाखिल करेंगे। टोंक विधानसभा सीट से सचिन पायलट दूसरी बार नामांकन दाखिल करेंगे। सियासी पंडितों से सलाह लेने के बाद शुभ मुहूर्त में नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन रैली को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। इस दौरान कांग्रेस के कई दिग्गज नेता शामिल होंगे। पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट 31 अक्टूबर को नामांकन दाखिल करेंगे। टोंक विधानसभा सीट से सचिन पायलट दूसरी बार नामांकन दाखिल करेंगे। सियासी पंडितों से सलाह लेने के बाद शुभ मुहूर्त में नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन रैली को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। इस दौरान कांग्रेस के कई दिग्गज नेता शामिल होंगे।